जब YouTube के प्रीमियर पे एक साथ अगर पचास हज़ार लोग प्रीमियर देख रहे हैं तो आप सोच सकते हैं कि वो ट्रेलर कितना बड़ा होगा जिसको प्रीमियर में ही पचास हज़ार लोग देख रहे हैं और उसके पंद्रह मिनट बाद ही वो व्यूज़ दो लाख पार कर जाते हैं। मैं बात कर रहा हूँ अंतिम फिल्म के ट्रेलर की, जिसके लीड में है Salman Khan और Aayush Sharma. तो अंतिम बेसिकली एक रीमेक है of the Marathi hit Mulshi Pattern. जितना ट्रेलर से पता लगता है कि Salman Khan जो है वो Aayush Sharma को मैनिपुलेट करता है अपने सारे के सारे जो काम है वो निकलवाने के लिए, एंड एक तीर से दो निशाने लगाता है। तो बेसिकली अगर हम ट्रेलर की बात करें तो ट्रेलर इटसेल्फ इज़ समथिंग जिसके अंदर एक्शन को इतना ज़्यादा नहीं दिखाया है, ओवर पावरिंग नहीं दिखाया है। इसमें डायलॉग्स हैं जो इसके मेन हीरो हैं, apart from Salman Khan presence of course. जिस तरीके से Salman Khan डायलॉग बोलते हैं, हर डायलॉग पे थिएटर में सीटी और तालियां बजेंगी। ये मूवी आराम से मैसिव ओपनिंग लेगी और ये जो ट्रेलर है, ट्रेलर के अंदर जिस तरीके से Aayush Sharma और Salman Khan की एक केमिस्ट्री है वो भी बहुत बढ़िया दिखती है। तो इसमें जैसे हमने सोचा था कि अंतिम भी एक नो ब्रेनर टाइप ऑफ होगी जिसके अंदर खाली फाइट, एक्शन और ग्लैमर होगा। वेल थैंकफुली ये थोड़ी सी अलग लग रही है ट्रेलर के थ्रू। एंड uh, इसका जो एक प्लॉट होगा वो भी, क्योंकि ऑलरेडी ये एक ट्राइड एंड टेस्टेड मूवी है जिसका एक रीमेक है, तो हमें होप है कि भाई uh, ये मूवी जो है थोड़ा ज़्यादा लेयर्स के अंदर हो इसकी स्टोरी। ऑल्दो मैंने मुल्शी पैटर्न देखी नहीं है, मगर ये सुना है कि भाई वो मूवी बहुत अच्छी है, इसके लिए उसका एक रीमेक बन रहा था। तो Aayush Sharma की बात करें तो Aayush Sharma की जो डायलॉग डिलीवरी है वो पहले से इम्प्रूव ज़रूर हुई है, एक रीलॉन्च टाइप हो रहा है उनके लिए। फीमेल लीड के अंदर Pragya jaiswal और Mahima Makwana है, जिनके रोल्स लिमिटेड होंगे लेकिन फिर भी जहाँ जहाँ उनकी ज़रूरत है उन्हें वहाँ दिखाया जाएगा, स्पेशली गानों के अंदर। एंड कमिंग टू सलमान भाई अगेन, वो एक uh, सिख कॉप प्ले कर रहे हैं और जो महाराष्ट्र में जिसने जन्म लिया तो उसको पंजाबी आती है, उसे हिंदी आती है, उसे मराठी भी आती है। तो इन तीनों लैंग्वेजेस में सलमान भाई के एकदम दमदार डायलॉग्स है। सबसे नोटवर्दी तो वो है कि जिस दिन सरदार दी हटेगी सब दी फटेगी। तो ये जो है एक आपके दिमाग पे एकदम छाप छोड़ देता है।
Not because I am a Sardar, वो तो ऑफ कोर्स पहले uh, मैं मुझे तो हिट करेगी वो बात, मगर ऐसे जनरली अगर कैरेक्टर की भी बात करो तो एक सनी देओल फील है Salman Khan के इस कैरेक्टर के अंदर। इससे पहले Salman Khan ने हीरोज़ के अंदर प्ले किया था रोल, उसमें वो थोड़े से अनकंफर्टेबल थे क्योंकि उनकी जो पंजाबी लाइंस थी वो सही तरीके से दी नहीं गई थी और उनसे एक्सपेक्ट किया गया था कि भाई कोई सीन में सीरियस कोई सीन में जॉली बने, तो वो थोड़े से उसमें अनकंफर्टेबल थे। इन अंतिम ट्रेलर वो तो एकदम टू द टी फिट हो रहे हैं क्योंकि इसके डायरेक्टर है mahesh manjrekar. तो Mahesh Manjrekar is a very seasoned director और उनको पता है कि उनके एक्टर्स को किस तरीके से उन्होंने प्रेजेंट करना है। तो ऑफकोर्स ये बात तो जाहिर है ही कि अंतिम का ट्रेलर मुझे बहुत पसंद आया है and I am looking forward to the film. और ये मूवी जो है धमाकेदार ओपनिंग लेगी। सूर्यवंशी तो हाउसफुल के बोर्ड लगा देगी दिवाली पे, मगर ये दिवाली को एक्सटेंड करके 26 नवंबर तक लेके आना तो भाई सलमान भाई का काम है। उन्होंने वो वीकेंड को भी एकदम फायर वर्क्स से भर के सारे थिएटर्स जो हैं उनके अंदर कमाल दिखाना है। और ये सलमान फैंस के लिए सबसे ज़्यादा अच्छी न्यूज़ है कि राधे के एक डिबैकल के बाद में Salman Khan इज़ बैक, और ये मूवी जो है it is not only action या एक सलमान का ऑरा लेके नहीं चल रही है। ये मूवी के अंदर कुछ स्टोरी लाइन है, कैरेक्टर्स हैं and it is not only about Salman, मगर the biggest thing in the movie is Salman. तो दोस्तों आई होप सो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, नहीं आया तो डिसलाइक कीजिए, मगर इंटरैक्ट ज़रूर कीजिए। Thank you for watching guys.